नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का अपने YouTube channel spy tutorial में स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं आप लोगों की तैयारी बहुत ही अच्छी चल रही होगी। अभी तक हमने जितना कुछ भी देखा या सीखा वो सब समझ में आ गया होगा। पिछले सेशन में हम लोगों ने moment of inertia को चालू किया था, जिसमें सिंगल पार्टिकल का moment of inertia निकालना सीखा था। moment of inertia होता क्या है उसको देखा था, फिजिकल सिग्निफिकेंस देखा था और moment of inertia किस फैक्टर पर डिपेंड करता है वहां तक हमने एनालिसिस कर लिया था। आज के सेशन में हम moment of inertia, कोई Continuous body है जो यूनिफॉर्मली मास डिस्ट्रीब्यूटेड है, उसका moment of inertia हम कैसे निकालते हैं उन सब का स्टडी करने वाले हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए सेशन चालू करते हैं। तो जैसा कि पहला हेडिंग जो आज का है, moment of inertia of a continuous body. तो आपको पता है मैंने सेंटर ऑफ मास में एक्सप्लेन किया था, कोई Continuous body होती क्या है जिसमें हर पॉइंट पर मास का डिस्ट्रीब्यूशन आपका सेम हो। जैसे आपका अगर एक रॉड है, ठीक, अगर इसका मास m है और ये हर छोटे-छोटे पार्ट पर अगर स्मॉल m से बना है, किसी भी पॉइंट पर आप देखोगे इसका जो डिस्ट्रीब्यूशन है किसी भी यूनिट का, अगर छोटू सा मास है m तो पूरा लेंथ है एल तो कितना होगा, m by L her part पर डिस्ट्रीब्यूट होगा। तो उसी को हम बोलते हैं क्या, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूशन। समझ में आया कि नहीं? और उसी को हम Continuous body बोलते हैं। तो चलिए उसका moment of inertia कैसे निकालते हैं उसको शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एक Continuous body ले लेते हैं, एक Continuous body ले लेते हैं जिसका मास मान लेता हूं m है और एक एक्सिस के अराउंड इसको हम घुमा रहे हैं, इस एक्सिस के अराउंड, ठीक। अब हमसे पूछ रहा है इस बॉडी का moment of inertia कितना होगा, उसको आपको निकालना है। अब देखो अगर Continuous body है, हम कैसे सेंटर ऑफ मास में अप्रोच करते थे, एक छोटा सा एलिमेंट ले लेते थे, उसका मास निकाल के हम पूरे पे जहां तक डिस्ट्रीब्यूशन है इंटीग्रेशन कर देते थे, लिमिट लगा के आंसर निकाल देते थे। समझ में आया कि नहीं? तो वही मेथड हम यहाँ लगाने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, एक छोटा सा यहाँ पे मास ले लेता हूँ, ठीक। ये बहुत सारे मान लेता हूँ एन नंबर ऑफ पार्टिकल का मिल के सिस्टम बना हुआ है जिसका मास m है, और जिस एक्सिस के अराउंड ये घूम रहा है वहां से इसकी डिस्टेंस कितनी है, वहां से मान लेता हूं इसका डिस्टेंस जो है ये कितना है, स्मॉल are, ठीक। समझ में आया कि नहीं? और इसका मास कितना है, डी एम। जब छोटा एलिमेंट है तो इसका मास कितना आएगा, डी एम। समझ में आया कि नहीं क्या कर रहा हूं? चलो जो जो किया यहाँ पे मैं लिख देता हूं। क्या किया हूं, कंसीडर एन, देखो ये प्रोसेस है, जब भी आपको कंटिन्यूअस, अभी सिलेंडर डिस्क सबका हम निकालेंगे रॉड का, यही मेथड लगाने वाले हैं, कॉन्सेप्ट को सीखिए। कंसीडर एन, वहां भी यही करना है, एक स्मॉल एलिमेंट ले लेंगे, स्मॉल एलिमेंट, फिर उसका हमको मास चाहिए।
जो कल के सेशन में देखा था एम आर स्क्वायर करते थे ना, तो यहाँ पे एक छोटू सा मास ले लेंगे, एलिमेंट मास, कितना मास उसका मान लिए हैं डी एम, और जो एक्सिस घूम रहा है of the body, of the body at a distance, of the body at a distance, कितने डिस्टेंस पर माने हैं, आर डिस्टेंस पर, at a body at a distance R. समझ में आया कि नहीं? अब क्या पूछ रहा हमसे, अगर पूछे ये आर हमने लिया कहाँ से है, from the axis of rotation. इस चीज को याद रखना, अगर इसको आपने चेंज किया तो सारा आंसर आपका गलत हो जाएगा, from the axis of rotation. तो moment of inertia का क्या फार्मूला होता था, I इक्वल टू, यही होगा ना, अगर हम छोटे एलिमेंट का निकाल रहे हैं तो डी आई छोटू का इंटू किसका मास है, D M, D M into R square. अब अगर हमें पूरे का चाहिए तो हम क्या कर देंगे, अगर ये छोटे छोटे पार्ट मिलके इन्फिनाइट नंबर के मिले हैं, जब बहुत सारे पार्ट को ऐड करना होता है तो क्या आता है, समाकलन का सिंबल, इंटीग्रेशन जिसको हम बोलते हैं। समझ में आया कि नहीं? कोई भी बॉडी होगी, एक छोटा सा एलिमेंट लेंगे, जिस एक्सिस से घूम रहा होगा उससे कुछ दूरी पर, उसका हम इंटीग्रेशन करेंगे, पूरे बॉडी के अबाउट लिमिट डालेंगे और हमारा आंसर मिल जाएगा। moment of inertia हम कैसे निकालते हैं, इस चीज को आप याद रखना। समझ में आया कि नहीं? चलिए एक एक करके निकालना शुरू करते हैं, आपको आइडिया आ जाएगा। सबसे पहले moment of inertia of a rod, एक रॉड का निकालते हैं और उसका जो मैंने पिछले सेशन में आपको एक्सप्लेन किया था, एक्सिस चेंज करेंगे तो moment of inertia भी चेंज होता है। यहाँ पे मैं आपको प्रूफ के साथ दिखाऊंगा। तो जो पहला केस दे रहा हूं, moment of inertia about an axis passing through its centre and perpendicular to its length. ठीक, तो चलो ये क्या बोल रहा है, अपने को एक रॉड दे दिया है, एक रॉड है जिसका मास m है, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है। अब ये क्या बोल रहा है कि एक एक्सिस जो इसके बीचों बीच है सेंटर में, इसके अराउंड हम क्या कर रहे हैं, रोटेट कर रहे हैं। तो इस रॉड का moment of inertia कितना आएगा, इसका जो लेंथ है यहां से यहां तक ये कितना है, लेंथ दिया है एल, एल मीटर इसका लेंथ है। जब ये एल हुआ तो यहां से यहां लेंथ कितना आएगा, यहां से यहां कितना होगा, एल बाई टू। अगर ये एक्सिस हमने लिया है इसके बैकवर्ड डायरेक्शन में है तो एल बाई टू, और यहां से यहां कितना आएगा, एल बाई टू। समझ में आया कि नहीं? I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर कहीं भी कुछ भी डाउट हो, वीडियो को एक बार पॉज करिए, फिर से देखिए, सारा डाउट आपका क्लियर हो जाएगा। अब चलो इसको सॉल्व करना शुरू करते हैं। अब इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, तो कुछ दूरी पर एक छोटा सा एलिमेंट लेते हैं जो हमने वहां पे माना था। तो यहां से यहां पे मैं इसका एक छोटा सा एलिमेंट ले लेता हूं। इसका लेंथ कितना है, बहुत छोटा है, इसके लेंथ को देखो मैं ऊपर इंक्रीज करके यहाँ लिखता हूँ, इसका लेंथ है मान लेते हैं डी एक्स, और यहाँ से मैंने एक्सिस से कितनी दूरी पर लिया है, एक्स दूरी पर, ठीक। अब जब ये छोटू का मास कितना आएगा, इसका मास होगा डी एम। अब moment of inertia क्या होगा, एक्स स्क्वायर डी एम। अब किसी तरह हमें डी एम और ये सब की वैल्यू हम पुट करेंगे, हमारा आंसर निकल के आ जाएगा। तो चलो इसको सॉल्व करना शुरू करते हैं। तो moment of inertia अपना क्या होगा, ये छोटे पार्ट का डी आई इक्वल टू क्या होता है, यहाँ पे डिस्टेंस हमने क्या लिया है, एक्स स्क्वायर डी एम। देखो हमको एक्स पता था, डायरेक्ट वैल्यू रख दिए। अब यहाँ से लिमिट कहाँ से कहाँ तक ले जानी है, जीरो से आई। अब देखो इस एक्सिस पे साइन का ध्यान देना, इसके हम लेफ्ट साइड आ रहे हैं तो लिमिट हो जाएगी माइनस एल बाई टू और upper side L by two. हमें सब कुछ पता है, केवल क्या अननोन है, डी एम। अगर किसी तरह हमें डी एम की वैल्यू पता चल जाए, हम इंटीग्रेशन पूरा करके इसको निकाल लेंगे कि नहीं, आराम से निकाल लेंगे। तो चलो डी एम को निकालने की कोशिश करते हैं। अब आप देखो पूरे रॉड का मास कितना है, एम, और किस लेंथ पर है, एल लेंथ का मास कितना है, एम। देखो मैंने आपको सेंटर ऑफ मास में ही बताया था, अच्छे से सीख लो, क्योंकि ये पूरे moment of inertia में उसी का यूज होने वाला है। डी एम निकालेंगे, इंटीग्रेशन करेंगे, moment of inertia निकाल लेंगे। तो यहाँ से एक यूनिट का मास कितना होगा, एम बाई एल। तो इसी तरह अगर हमें डी एक्स यूनिट का मास चाहिए, डी एक्स यूनिट का मास क्या होगा, इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे। अगर एक यूनिट का एम बाई एल है तो डी एक्स यूनिट का M by L D X, और ये किसका मास है, छोटू मास डी एम की वैल्यू है, जो हमने एलिमेंट लिया था, इसका मास कितना आया है, M by L D X. तो चलिए इसकी वैल्यू पुट करते हैं। जब इसका वैल्यू यहाँ मैं पुट करूंगा, डी आई का इंटीग्रेशन आई हो जाएगा equal to limit minus L by two से एल बाई टू। ये क्या है, एक्स स्क्वायर, और डी एम की वैल्यू क्या निकल के आई है, M by L into D X. अब एम बाई एल यहाँ क्या है, कांस्टेंट है, उसको हम बाहर ले लेते हैं। तो जब एम बाई एल को बाहर ले लेंगे, I equal to M by L. अब जब यहाँ देखो x square d x, integration x square d x का होगा तो पावर एक इंक्रीज हो जाएगी, x cube divided by three. I hope अब तक आप लोगों ने इंटीग्रेशन सीख लिया होगा। अगर नहीं सीखा है तो मैंने मैथमेटिकल में ये इंटीग्रेशन का सेशन लिया हुआ है, वहां से जाके देख लीजिए, नहीं तो आपको पूरे फिजिक्स में प्रॉब्लम्स आने वाली है। तो चलो अब इसका हम डेफिनेट इंटीग्रल क्या करते थे, upper limit minus lower limit, three constant है बाहर ले लेते हैं, एल बाई टू का होल क्यूब रखेंगे तो क्या हो जाएगा, L cube divided by थ्री को हमने बाहर दे दिया है तो उसकी कोई वैल्यू यहाँ नहीं पुट करेंगे। तो एल का कितना आ जाएगा, एल क्यूब और दो का क्यूब कितना आएगा, दो का क्यूब आएगा आठ, माइनस, अब देखो ये माइनस एल बाई टू है तो इसको जब हम यहाँ करेंगे तो कितना आएगा, फिर से माइनस आएगा एल क्यूब डिवाइडेड बाई एट। अब इसको और सॉल्व करेंगे एम बाई थ्री एल, ये क्या हो जाएगा, L cube L cube minus minus plus हो जाएगा, ये हो जाएगा two L cube divided by eight. समझ में आया कि नहीं यहाँ तक? अब इसको जब सॉल्व करेंगे दो चौक आठ, एक एल से एक एल कैंसिल हो जाएगा, जो आपका moment of inertia निकल के आएगा M L square by twelve. तो अगर इस रॉड को हम इसके सेंटर से रोटेट करें एल बाई टू पे, तो उसका moment of inertia कितना आने वाला है, M L square by two. समझ में आया कि नहीं हम कैसे निकालते हैं? देखो कभी भी आपको क्वेश्चन में कुछ भी दे, कहीं से भी आप कॉन्सेप्ट याद रखना, उसको आसानी से सॉल्व कर लोगे। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब चलो इसका बी पार्ट देखते हैं। मानो एक्सिस कहीं और ले लें, अभी हम अगले सेशन में पैरेलल एक्सिस और परपेंडिकुलर एक्सिस आपको सिखाएँगे, अभी तो ये बिना उसको यूज किए हम कर रहे हैं। चलो अगला देखते हैं, moment of inertia about an axis touching the edge of the rod and perpendicular to its length. यहाँ देखो क्या था, इसके बीचों बीच सेंटर से पास कर रहा था, लेकिन यहाँ किसी रॉड के एक किनारे से पास कर रहा है। तो चलो फिर से वही देखो, ये मैं आपके प्रैक्टिस के लिए ये सब करा रहा हूँ, अगर अच्छे से प्रैक्टिस कर लोगे एग्जाम में क्वेश्चन कैसा भी पूछे उसको आसानी से सॉल्व कर दोगे। तो इसके एक एज से घुमाया जा रहा है, ठीक, वही इसका मास है एम, फिर से लेंथ कितना है, लेंथ है एल। अब इसका हमें moment of inertia बताना है कितना होगा। तो चलो सबसे पहले अपना मेथड क्या है, एक छोटा सा एलिमेंट लेते हैं, छोटू सा एलिमेंट जिसका लेंथ कितना है, इतना छोटा है कि डी एक्स, और हम इसके सेंटर से कितने दूरी पर दिए हैं, एक्स दूरी पर, ठीक। अब अपने को क्या रखना है, इसका मास कितना हो जाएगा, इसका मास आएगा डी एम। तो अगर अपने को moment of inertia चाहिए तो moment of inertia D I equal to length का स्क्वायर एक्सिस ऑफ रोटेशन से इंटू छोटू सा मास। अब हमें डी एम की वैल्यू चाहिए। देखो मैं पिछले में निकाला था, डायरेक्ट पुट कर सकता हूं, बट आपको फिर से एक्सप्लेन कर रहा हूं। अगर एल लेंथ पर मास एम है तो एक यूनिट का मास कितना होगा, एक यूनिट का एल यहाँ डिवाइड हो जाएगा एम बाई एल, किसी भी एक यूनिट का। और हमसे पूछ कितना रहा है, डी एक्स यूनिट का, तो जितने लेंथ का पूछ रहा है उसको हम इसमें मल्टीप्लाई करा देंगे। अगर पूरे लेंथ का पूछता तो मल्टीप्लाई कराते, एल से एल कट जाता, पूरे लेंथ का एम आ जाता, बट अपने को डी एक्स पूछ रहा है तो आया डी एक्स, और यही है इस छोटे से मास की वैल्यू। तो चलो इसको पुट करते हैं। अब डी आई इंटीग्रेशन समझ में आया कि नहीं क्या कर रहा हूं?
बस कुछ नहीं करना है, इंटीग्रेशन चालू करते हैं। लिमिट जीरो से आई, और यहाँ लिमिट कहाँ से कहाँ जाएगा, अगर इस एक्सिस से घूम रहा है टोटल लेंथ एल है, कहाँ से कहाँ जा रहा है, जीरो से एल, तो आई का करेंगे आ जाएगा आई, यहाँ लिमिट है जीरो से L, x square M by L into d x, M by L constant है वो बाहर आ जाएगा, अंदर क्या बचेगा x cube divided by three, limit हमारी कहाँ से कहाँ जाएगी, जीरो से एल, तो जब हम लिमिट पुट करेंगे upper limit minus lower limit, M by three L को हम बाहर ले लेते हैं, यहाँ पे निकल के आएगा L cube minus zero, upper limit minus lower limit. I की वैल्यू क्या आ जाएगी, एल से एक एल कैंसिल हो जाएगा, बचेगा M L square by three. तो कितना इजीली हमने निकाल लिया। बस बेसिक कॉन्सेप्ट को याद रखना, लोग पता नहीं moment of inertia में इतना क्यों कंफ्यूज होते हैं। आराम से बेसिक कॉन्सेप्ट याद रखिए, उसको आसानी से निकाल लेंगे। समझ में आया कि नहीं? अगर हम देखो सेंटर से घुमा रहे थे M L square by twelve आ रहा था, लेकिन एज से घुमाना शुरू करें M L square by three आ रहा। I hope आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए moment of inertia आगे देखते हैं। अब समझते हैं moment of inertia uniform circular ring का निकालना। रिंग पता है ना, रिंग का हमने सेंटर ऑफ मास निकाला था, सारा कॉन्सेप्ट लगाना है। वहां पे हम एम वन एक्स वन, यहाँ पे एक डिस्टेंस और इंक्रीज हो जा रही, सारा कॉन्सेप्ट सेम है। अगर आपने वहां पे ध्यान से सीखा होगा सेंटर ऑफ मास निकालना, वही सिमिलर कॉन्सेप्ट यहाँ पे लग रहा है, केवल जो हम डिस्टेंस लेते थे यहाँ डिस्टेंस हो स्क्वायर हो जा रही है, जो पॉइंट ऑफ रेफरेंस लेते थे यहाँ रेफरेंस की जगह एक्सिस ऑफ रोटेशन है। तो अगर फिजिक्स में आप ध्यान से देखोगे सारी चीजें एक दूसरे से मिलती जुलती हैं। I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलिए इसको अब सॉल्व करते हैं। और यार यहाँ तक वीडियो देख लिया है तो वीडियो को लाइक कर दें। चलो अब देखते हैं, पहले हम यूनिफॉर्म सर्कुलर रिंग बनाते हैं। ये हमारा एक यूनिफॉर्म सर्कुलर रिंग है जिसको इसके सेंटर से घुमाया जा रहा है, ठीक। इसके सेंटर से मान लेते हैं हमको घुमाना है, तो क्या होगा जब हम इसको सेंटर से घुमाएंगे? यूनिफॉर्म है जिसका मास m है और रेडियस कितना है, यहां से यहां तक दूरी रेडियस है r। समझ में आया कि नहीं? रिंग क्या होती है पता है ना, सर्कुलर रिंग एकदम जैसे आपका वायर है, थिकनेस एकदम निग्लिजिबल होती है। वायर को आप एक ऐसे राउंड सा बना दो सर्कल, वो आपका एक तरह से रिंग हो गई। तो उसका moment of inertia कैसे निकालेंगे उसको हम सीखते हैं। तो यहाँ पे मैं क्या मानता हूँ कि जो इसका मास है उसको पेरीफेरी पे है। आप रॉड को ऐसे घुमा देते हो जो वायर है तो सारा मास वायर का क्या है उसके चारों तरफ ही स्थापित है। समझ में आया कि नहीं? I hope आपको आ गया होगा। चलिए जो जो है यहाँ पे मैं लिख देता हूँ। तो क्या हो रहा है, let m is the mass of ring, let m is the, m क्या है, मास ऑफ रिंग। ध्यान से देखिए, अच्छे से समझिए। Mass of the ring with radius R, R radius का एम मास का एक रिंग है, ठीक। अब moment of inertia अपना क्या होगा? Moment of inertia about an axis, axis कहाँ से पास हो रही है? Axis passing through its, axis passing through the centre of the ring, जो हमने यहाँ पे माना है उसको यहाँ वर्ड पे लिख दे रहे हैं, सेंटर ऑफ रिंग। और ये क्या है? एंड परपेंडिकुलर टू प्लेन। समझ में आया कि नहीं यहाँ पे जो हो रहा है? अब इसका moment of inertia निकालेंगे कैसे? देखो आप दो मेथड है, आप मास से निकालने जाओगे उससे बहुत टाइम लगेगा। उसके लिए मैं क्या करने वाला हूं, हम मान लेते हैं कि एक ही छोटा सा एलिमेंट इसके पेरीफेरी पे कट कर देते हैं, कहीं भी एक छोटू से एकदम पार्ट। ये जब छोटू सा पार्ट, एक मिनट, ये तो सिमिलर कलर है ना, इसको मैं इरेज दूसरा कलर दे देता हूँ। यहाँ पे मैंने कौन कलर नहीं यूज किया है, रेड। तो चलो एक ही छोटू सा पार्ट मैं यहाँ पे काट दे रहा हूँ। इसका मास क्या आ गया, डी एम। ऐसे मान लेता हूँ इन्फिनाइट नंबर के मास मिला के एम पार्टिकल का बना हुआ है। तो इसका जो रेडियस है, ये भी रेडियस क्या आएगी, आर ही आएगी, आएगी कि नहीं? अब हमें अगर पूरे पेरीफेरी के अलोंग मास चाहिए तो डी एम का अगर हम रेडियस लिमिट लगा के इंटीग्रेशन कर देंगे, आ जाएगा कि नहीं? समझ में आया कि नहीं? हमने सरकमफ्रेंस पर एक डी एम का मास काटा है। चलो यहाँ बोलो तो मैं लिख ही देता हूँ। आप उस मेथड से जाओगे एंगल थीटा, उससे बहुत लेंदी हो गई, इस, इस मेथड को यूज करो। Now we need to, अब इसको सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, need to cut an elemental, cut an elemental ring, एकदम छोटू सा रिंग काटे, रिंग डी एक्स एट, कहाँ पे काटे हैं, at the circumference, at the ring circumference. देखो ध्यान से समझिए, कुछ नहीं है यार, एकदम बेसिक सी चीजें हैं। ऑफ the ring, और रिंग का मास कितना है, रिंग का मास आया है D M, D M of the element, ठीक। ये जो ये छोटू सा हमने काटा है इसका डिस्टेंस कितना है, इसका डिस्टेंस है डी एक्स, समझ में आया कि नहीं? और उसका मास है डी एम। अब अपने को moment of inertia चाहिए, एकदम इजी यार, इससे इजी कुछ होगा। आई कहां से कहां तक जा रहा है, आर रेडियस तो कांस्टेंट है, आर स्क्वायर, क्या चेंज हो रहा है, डी एम, और डी एम पूरा कहां तक इसके सरकमफ्रेंस पर है कि नहीं, तो पूरा इसके सरकमफ्रेंस पर है, तो पूरा मास कहां से कहां तक जा रहा है, जीरो से एम तक। तो चलो इसकी वैल्यू पुट करते हैं, आर स्क्वायर बाहर आ जाएगा, एम का करेंगे एम, लिमिट जीरो से एम। तो जब आई का हम निकालेंगे, ये क्या निकल के आएगा, एम आर स्क्वायर। देखो कितना इजीली हमने निकाल लिया। डी एम की हमें वैल्यू चाहिए थी और डायरेक्ट हमने लिमिट कहाँ से कहाँ तक रख दिया, जीरो से एम तक वेरी कर रहा है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर कहीं भी कुछ भी डाउट हो, वीडियो को पॉज करिए, एक बार फिर से देखिए, सारा डाउट आपका क्लियर हो जाएगा। चलो अब रिंग का समझ में आया ना, क्योंकि डिस्क में रिंग का ही यूज होगा। चलो अब moment of inertia circular disc का निकालना शुरू करते हैं। पहले अच्छे से समझते हैं डायग्राम के थ्रू, फिर उसको सॉल्व करेंगे। देखो हमने रॉड का, रिंग का निकाल लिया, सर्कुलर डिस्क का निकालते हैं। इसके बाद आपको आइडिया आने लगेगा कि कोई भी अगर हमें ज्योमेट्री दी रहे या कोई भी ऑब्जेक्ट दिया रहे, उसका हम moment of inertia निकालेंगे कैसे। अगर Continuous बॉडी है, एक छोटा सा मास लेना, एक्सिस ऑफ रोटेशन से एक डिस्टेंस लेना, इसके बाद लिमिट पूरी ले लेना जहां से जहां आपकी ऑब्जेक्ट वेरी हो रहा है, उसका इजीली moment of inertia निकाल लोगे। तो चलो moment of inertia जो हम सर्कुलर डिस्क निकाल रहे हो क्या है, uniform circular disc about an axis passing through its centre and perpendicular to its plane. चलो इसको डिस्क को पहले बनाते हैं। ये रहा अपना डिस्क, ठीक। अब क्या कर रहे हैं कि किस एक्सिस के अराउंड घूमेगा, एक एक्सिस जो इस प्लेन के परपेंडिकुलर है इसके अराउंड एक घूम रहा है। समझ में आया कि नहीं? इस एक्सिस के अराउंड एक घूम रहा है। आपसे पूछ रहा है इसका moment of inertia क्या होगा। अगर आपको याद होगा सेंटर ऑफ मास क्या होता था, अगर हम एन नंबर के रिंग को ऐड करें तो हमें एक डिस्क मिलेगी कि नहीं। इस डिस्क का मास क्या है, इस डिस्क का मास एम है और जो रेडियस दी हुई है यहाँ से यहाँ तक रेडियस, वो रेडियस अपनी क्या है, यहाँ पे मैं मार्क कर देता हूँ, ये रेडियस है अपनी आर। अब हमें देखो डिस्क का इसके सरकमफ्रेंस पे चाहिए, तो हम क्या निकालेंगे, इसके सरकमफ्रेंस पर एक छोटू सा एलिमेंट देंगे। चलो सॉल्व करना शुरू करते हैं। तो मैं क्या करता हूं, इस पे एक छोटा सा सरकमफ्रेंस पे एक एलिमेंट देता हूं, ठीक। ध्यान से देखिए, क्योंकि अच्छे से समझिए, एग्जाम में कैसा भी क्वेश्चन आएगा कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा, आप उसको आसानी से कर लोगे। एक मैं रिंग ले रहा हूं जिसकी थिकनेस क्या है, डी आर, ठीक। ए इस एक्सिस के अराउंड घूम रहा है, इसका मास क्या आएगा, डी एम आएगा। इसकी रेडियस कितने रेडियस पर ले रहा हूं, आर रेडियस पर। इसका थिकनेस कितना है, जो ये छोटू सा है, इसका थिकनेस है डी आर और इसका मास कितना है, मास आया है डी एम। समझ में आया कि नहीं? एक छोटा सा एलिमेंट लिया स्मॉल आर रेडियस पर जिसका थिकनेस डी आर है और ये क्या है, एक रिंग है। यहाँ पे मैं लिख देता हूं ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। डिवाइडिंग, जो हमारा डिस्क था उसको हम क्या कर सकते हैं, एक एन नंबर के रिंग में डिवाइड कर सकते हैं कि नहीं। Divide the disc Into a number of concentric ring, ठीक। इन नंबर के कंसेंट्रिक रिंग में हमने उसको डिवाइड कर दिया है। अब अपना क्या काम है, अपने को अगर हमें इसका moment of inertia लिखना है छोटू सा डी आई, तो क्या होगा, ये यहाँ से यहाँ इसकी दूरी आर स्क्वायर डी एम, और रेडियस हमारा कहाँ से कहाँ तक वेरी हो रहा है, किसके अलोंग निकालेंगे, जो रेडियस हमारा जा रहा है जीरो से लेके आर तक ये रेडियस जा रहा है। देखो ना आर की वैल्यू कहाँ है, यहाँ पे अगर हम ओरिजिन है जीरो, जीरो से लेके मैक्सिमम लिमिट आर तक जाएगी। अब सब कुछ हमको पता है, हमें अगर किसी तरह डी एम मिल जाए तो हम निकाल लेंगे कि नहीं, आराम से निकाल लेंगे। अब देखो ये एक डिस्क है, पूरा एरिया कितना है, डिस्क का एरिया अगर रेडियस आर है तो उसका एरिया कितना होता है, एरिया है pi r square. Pi r square area का मास कितना है एम, और हमें एक यूनिट एरिया का मास चाहिए, एक यूनिट एरिया का मास कितना होगा m by pi r square. अब हमें कितना चाहिए ये सरकमफ्रेंस, इसका एरिया कितना होगा, एक रिंग है, रिंग का एरिया क्या होगा two pi r d r. समझ में आया कि नहीं, ये छोटू वालों का एरिया क्या होगा two pi r d r. तो अगर हमें two pi r d r पे चाहिए तो हम क्या करेंगे, m by pi r square, इसमें किसका मल्टीप्लाई कर देंगे two pi r into d r. और यही क्या है हमारा, ये जो छोटा सा एलिमेंट हमने माना है उसी का छोटू सा मास है। समझ में आया कि नहीं? एक बार आपने डी एम निकाल लिया, फिर क्वेश्चन इंटीग्रेशन करना है, एकदम आसान हो जाता है। लिमिट जीरो से आई। चलो वैल्यू पुट करना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम ये तो आई आ जाएगा जीरो से आर, आर स्क्वायर तो वही रहेगा, डी एम की वैल्यू पुट करते हैं। डी एम की वैल्यू क्या है, m by pi r square, m by pi r square into क्या है two pi r d r. अब यहाँ पे देखो हमारा स्मॉल आर वेरिएबल है, कैपिटल आर कांस्टेंट है, तो ये पूरे टर्म जो कांस्टेंट है उनको मैं बाहर ले लेता हूँ। जब पूरे टर्म को बाहर ले लूंगा, क्या क्या कांस्टेंट है, m pi two m pi divided by pi r square. अंदर क्या बचेगा, आर स्क्वायर और आर, ये हो जाएगा आर के power r cube into d r. जब इंटीग्रेशन निकालेंगे पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, two m by r square, इधर क्या निकल के आएगा, लिमिट है जीरो से आर, एकदम बेसिक है यार, अब तो कुछ नहीं रहा, आर के power four divided by four, limit अपनी जा रही है जीरो से आर तक, इसकी वैल्यू पुट करते हैं two m by r square, upper limit minus lower limit, जब यहाँ पे आ जाएगा आपका आर के पावर फोर माइनस जीरो, जब इसको हम और सॉल्व करेंगे आर स्क्वायर से आर के पावर फोर एक कैंसिल हो जाएगा, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, क्या निकल के आएगा, M R square divided by two. तो जो डिस्क का उसके सेंटर के अबाउट आया है, कितना moment of inertia आई है, M R square by two. देखो ये सब अच्छे से आप निकालना सीख लीजिए। अभी आगे मैं परपेंडिकुलर और parallel axis theorem next lecture में कवर करूंगा। फिर आपको किसी भी एक्सिस को मानो यहां से पूछे तो उसको कैसे निकालेंगे, वो सब आराम से हम उसको कर देंगे। अगर ये नहीं समझ में आया है वीडियो को पॉज करिए, एक बार फिर से देखिए, सारा डाउट आपका क्लियर हो जाएगा। देखो बहुत लोगों के समझ में नहीं आता हो क्या रहा है, इसलिए मैंने हर चीज़ों को टाइम लेके अच्छे से एक्सप्लेन कर रहा हूँ। आप ध्यान दे के सुनेंगे, सारा चीज़ें आपको समझ में आ जाएगा। चलिए अब अगला देखते हैं। अब moment of inertia uniform cylinder का निकालते हैं कि कोई सिलेंडर है उसका moment of inertia हम कैसे निकालेंगे। ठीक, सबसे पहले सिलेंडर को ड्रॉ करते हैं। यूनिफॉर्म है मतलब मास हर जगह पे कांस्टेंट है, जहां यूनिफॉर्म का मतलब आए समझ लेने का। पता है ना, मैंने आपको मेंसुरेशन में सिलेंडर ये सब रेक्टेंगल हर चीज का एरिया ये सब कैसे होता था पूरा आपको सिखाया हुआ है मैथमेटिकल टूल में। अगर अभी तक आपने नहीं सीखा है तो जाके वो लेक्चर को देख लीजिए, नहीं तो पूरे फिजिक्स में अगर आपका बेसिक्स ही नहीं क्लियर रहेगा मैथ में तो आप नहीं सॉल्व करने वाले हो और पूरे फिजिक्स आपको परेशान करेगी और डिफिकल्ट लगेगा। देखो मैं कुछ नया कर रहा हूँ, कुछ नहीं, एकदम बेसिक सा कॉन्सेप्ट लगा रहा हूँ और सारा आंसर अपने आप निकल के आ रहा है। जो हमने अभी तक स्टडी किया था उसी का यूज है, उसी के यूज से दूसरा कॉन्सेप्ट डेवलप हो रहा है। तो देखो ये एक सिलेंडर है, ठीक, जिसका रेडियस यहां से यहां कितना है आर, और ये इस एक्सिस के अराउंड घूम रहा है, ठीक, इस एक्सिस के अराउंड इसको रोटेट करना है। तो इस एक्सिस के अराउंड अपना moment of inertia कितना आएगा उसी को पूछ रहा है। समझ में आया कि नहीं? तो मैं क्या करूंगा, अगर ये जो हमारा सिलेंडर है आप टॉप व्यू देखोगे एक एक सेल दिखेगा, सर्कुलर टाइप का सेल दिखेगा कि नहीं पूरा। आप कभी सिलेंडर को ऊपर से देखना, ऊपर से ऑब्जर्व करना, एक सेल टाइप दिखेगा कि नहीं सॉलिड। तो चलो उसी को हम यहाँ पे लिखते हैं, सेल को यहाँ बनाते हैं उसका, तो ब्लैक कलर है वही रखते हैं। ये आया सेल, ठीक। अब इसका रेडियस ऊपर से जब हम देखेंगे तो हमें एक ऐसे ही दिखेगा ना, इसका रेडियस कितना है, कैपिटल आर, यहाँ देखो दिया हुआ है, ठीक। अब मैं क्या करूंगा, अगर हम इसी को छोटे-छोटे एलिमेंट को यहां से ऊपर तक जोड़ दूं एल लेंथ पर, तो हमें सिलेंडर मिल जाएगा कि नहीं। तो मैं क्या करूंगा, अगर इसको निकाल के एक एरिया आराम से मल्टीप्लाई कर दूं तो पूरा निकल आएगा कि नहीं, इजीली निकल आएगा। तो चलिए हम सेल पे क्या करते हैं, एक छोटा सा एलिमेंट लेते हैं, ध्यान से समझिए, सिलेंडर में लोग बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं, अरे डिस्क भी नहीं निकाल पाते हैं, इसलिए मैं आपको पूरा एक एक चीजें अच्छे से एक्सप्लेन कर रहा हूं। यहां से जाने के बाद आप हर चीज का खुद से करिएगा। यहां से जो इसकी रेडियस आई है, जो हमने छोटू सा लिया है, ये कितना है, स्मॉल are, और जो ये इसकी थिकनेस है ये कितना है, डी आर। अगर डी आर थिकनेस है, मास कितना आएगा, डी एम। समझ में आया कि नहीं? चलो इन सब चीजों को मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पूरा, जो यहाँ तक अभी तक किया हूँ। लेट यहाँ पे मास क्या है, एम है, ठीक। Let mass of cylinder, mass of cylinder, देखो अच्छे से समझ लीजिए, यहाँ मैंने सारी चीजें बना दी है। मास ऑफ सिलेंडर एम और क्या है, एंड रेडियस आर। अब अपने को एक छोटा सा रेडियस पे डी एम निकालना है, इंटीग्रेशन करेंगे, थोड़ा अरेंज करेंगे, अपना आंसर निकल के आ जाएगा। एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट रहने वाला है। अब यहाँ पे जो मैंने किया है वो लिख रहा हूँ। तो मैं क्या कर रहा हूँ, सिलेंडर को डिवाइड कर दिया, डिवाइड द सिलेंडर. ये सब क्यों कर रहा हूँ उसका मतलब लिख रहा हूँ, आपको समझ में आना चाहिए कि चीजें क्यों हो रही हैं। इनटू, इनटू एनुलस सेल, पता है ना एनुलस सेल क्या होता है, आपने मैथमेटिक्स में पढ़ा होगा एनुलस सेल, मैंने भी आपको अलजेब्रा में सिखाया हुआ है, वहां पे जाके देख लीजिए। एनुलस सेल ऑफ विड्थ, इसकी विड्थ कितनी है, जो ये मैंने सेल बनाया है छोटा सा लिया है, डी आर विड्थ है डी आर, और इसका लेंथ अगर हम ऊपर तक जोड़ेंगे तो कितना आएगा, एंड लेंथ, पूरा लेंथ कितना है, एल। समझ में आया कि नहीं? आई होप आपको समझ में आ गया होगा। देखो ये मैं टू डी में दिखा रहा हूँ, थ्री डी में तो ऐसे कुछ ना कुछ लेंथ होगा, तो वो लेंथ है एल। अब चलो इसको सॉल्व करना शुरू करते हैं। अगर मास है, एक मैं और अजम्पशंस ले लेता हूँ, लेट डेंसिटी कितना है, डेंसिटी मैं मान लेता हूँ अपना है रो, डेंसिटी का सिंबल रो होता है, जो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है तो हर जगह रो ही रहने वाली है। रो है, ये क्या है, डेंसिटी ऑफ सिलेंडर रहने वाला है। अब ये पूरा अगर ये छोटा सा एरिया है, इसका कुछ ना कुछ वॉल्यूम आएगा कि नहीं? बिल्कुल वॉल्यूम आएगा। तो यहाँ पे अगर हमें छोटे एरिया का वॉल्यूम लिखना हो तो क्या होता है, एरिया इंटू थिकनेस, वही वॉल्यूम बताता था। तो चलो उसका वॉल्यूम लिखते हैं। डी भी, डी भी क्या है, वॉल्यूम ऑफ सेल, जो ये छोटा सा सेल है, वॉल्यूम ऑफ सेल, ये क्या निकल के आएगा, ये इसके चारों तरफ कितना है, टू पाई आर. ये देखो सरकमफ्रेंस पर रेडियस आर है, टू पाई आर. थिकनेस कितना है, थिकनेस है आपका D two pi R L into D R, यही आएगा ना वॉल्यूम। एल का क्यों किया, क्योंकि थिकनेस जो है उसका लेंथ में एल है, two pi R L D L. अब आप बताओ मास इक्वल टू क्या होता था, mass equal to rho into V होता था कि नहीं। अब हमें किसका चाहिए, छोटू सा मास चाहिए, तो चलो छोटू सा मास चाहिए, D M, D M equal to हम छोटा सा वॉल्यूम लेंगे, डेंसिटी तो कांस्टेंट रहने वाली है, रो डी भी वैल्यू पुट करते हैं, रो D V की वैल्यू कितनी आई है? Two pi R L D R. समझ में आया कि नहीं क्या मैंने किया? बस ये छोटा सा एनुलस था, उसका वॉल्यूम लिखा और यहाँ पे पुट किया। अब अपने को डी एम पता चल गया है, चलो डी एम पता चल गया, आर पता चल गया। अब सॉल्व करना शुरू करते हैं। जब सॉल्व करेंगे डी आई इक्वल टू क्या निकल के आएगा? R square D M. Limit यहाँ कहाँ से कहाँ तक जाएगी, किसके अराउंड ये बदल रहा है, मैक्सिमम रेडियस आर तक जाएगा, तो लिमिट होगी जीरो से आर, और ये आई कहाँ से कहाँ तक जाएगा, जीरो से लेके आई तक। चलो अब वैल्यू पुट करते हैं, ये तो करेंगे आई आ जाएगा, आई इक्वल टू जीरो से आर, आर स्क्वायर तो वही रहेगा, आर स्क्वायर डी आर। अब मैं डी एम की वैल्यू पुट करता हूँ, डी एम का पहले कांस्टेंट टर्म को डालता हूँ, क्या आया है two pi R L rho, इसको पहले रखता हूँ, two pi R L rho यही है। अब आर स्क्वायर को बाहर और डी आर को बाहर अरेंज किया हूं, समझ गए ना। डी आर को यहां से बाद में रखा हूं और ये सब टर्म को पहले रखा, क्यों? क्योंकि हमें इंटीग्रेशन करना आसानी रहे। तो चलो अब यहाँ जो जो कांस्टेंट है बाहर निकाल देता हूँ, टू पाई एल रो ए हमारा कांस्टेंट है, अंदर क्या बचा लिमिट जीरो से आर, अंदर एक ए आर है, आर और आर स्क्वायर, तो ये आ जाएगा R cube into D R. अब आराम से इसका इंटीग्रेशन करेंगे, अपने को आंसर मिल जाएगा। तो I equal to, I equal to क्या निकल के आएगा, two pi L rho, integration करेंगे आर के power four divided by four. Limit कहाँ से कहाँ तक है, जीरो से आर तक। यहाँ से जब और सॉल्व करेंगे I equal to two pi L rho, यहाँ पे फोर को बाहर ला देता हूँ, फोर अंदर क्या बचेगा, upper limit minus lower limit, R power four minus zero. यहाँ से जब हम और सॉल्व करेंगे टू पाई एल रो, और क्या निकल के आएगा, डिवाइडेड बाई, इस टू को टू से भी हटा देते हैं, तो pi L rho R square divided by two. समझ में आया कि नहीं? ये हमारा moment of inertia आया, बट हमको लेंथ और रेडियस के टर्म में चाहिए, ये सब हमें एल और ये सब तो चाहिए ही नहीं था। अब इसको किसी तरह हमको हटाना है, तो अगर हम अब ध्यान से देखो पूरे सिलेंडर का, इसका रेडियस कितना, अगर हम इसका पूरा मास लिखेंगे पूरे सिलेंडर का कितना होगा, यहाँ पे, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ, अगर कोई हमारा सिलेंडर है, कलर बदल रहा हूँ, आपको नहीं दिख रहा होगा, थोड़ा इधर हटाता हूँ, ध्यान से समझिए। अभी मैं रिप्लेस करने वाला हूँ क्योंकि वेरिएबल अपने को जितना दिया है आंसर उसी में देने हैं ना। अगर कोई हमारा सिलेंडर है, इसका लेंथ है एल, मास है एम और रेडियस है आर, ठीक। तो इसका हम मास कैसे लिखेंगे, मास इक्वल टू क्या होगा, घनत्व बराबर क्या होता है, यहां देखो जो हमने लिखा है D M equal to rho into D V, M equal to rho into V, M तो रो इक्वल टू आ जाएगा एम, एम है डिवाइडेड बाई we. अब M total mass M divided by V, V क्या आएगा, वॉल्यूम, इसका वॉल्यूम अगर radius pi R square L, यही निकल के आएगा कि नहीं। तो हम रो की वैल्यू यहाँ पुट करते हैं, इक्वेशन वन मान लेते हैं, आगे और सॉल्व करते हैं। Put rho in equation one, equation one में आप रो की वैल्यू डालो तो I equal to क्या निकल के आएगा, I equal to निकल के आएगा pi L, pi L into rho. Rho की वैल्यू कितनी आई है, M by pi R square L, M by pi R square L into कितना आया है आपका, इंटू कितना है R square by two into R square divided by two. अब यहां से इसको सॉल्व करो, नहीं आर के पावर फोर है ना यहाँ पे, सॉरी आर स्क्वायर ही है, ओके। चलो इसको और सॉल्व करते हैं। यहाँ पे आर स्क्वायर हमने अभी इसको कैंसिल क्यों किया, यहाँ पे नहीं होगा ना, आर पावर फोर रहेगा। ध्यान से इसको एडिट कर देना, ये है आर के पावर फोर। यहाँ पे देखो अभी ये कैंसिल नहीं हुआ है, तो यहाँ पे हम क्या रखेंगे, आर के पावर फोर। जब इसको सॉल्व करेंगे आर के पावर फोर ये सब कैंसिल हो जाएगा, पाई से पाई चली जाएगी, एल से एल चला जाएगा, आर स्क्वायर से आर के पावर फोर चला जाएगा, क्या आएगा M R square by two. तो जो आपका सिलेंडर का आया M R square divided by two, ये रहा आंसर। देखो कितना इजीली हमने निकाला। जब भी आपसे क्वेश्चन में कुछ भी पूछे कॉन्सेप्ट के थ्रू जाना, सिंपल सा मास डेंसिटी वॉल्यूम में सबका फार्मूला याद रहे अलग अलग ज्योमेट्री का। इसी तरह कोन का पूछे, आपको कुछ भी ज्योमेट्री दे के पूछे आराम से उसको निकाल लोगे। स्पेयर पूछे, कैसा भी दे, इस कॉन्सेप्ट को लगाना, सारा आंसर निकल के आ जाएगा। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर कहीं भी कुछ भी डाउट है वीडियो को एक बार पॉज करिए, फिर से देखिए, सारा डाउट आपका क्लियर हो जाएगा। चलिए अब कुछ है, क्या है moment of inertia some common shaped body. देखो ये सब का यहाँ पे मैं डायरेक्ट जितना निकाला लिख रहा हूँ और कुछ हालो और ये सब के लिख रहा हूँ डायरेक्ट, तो आप इसको खुद से निकाल के वेरीफाई करना। अगर नहीं हो रहा है, आंसर नहीं हो आ रहा है, आप कमेंट करना, मैं आपको उसका सॉल्यूशंस प्रोवाइड करूंगा। तो देखो थिन रॉड अगर ये आपका सेंटर के अराउंड घूमता था, जो हमने पहला निकाला था क्या आ रहा था M L square by twelve. इसी तरह अ थिक रॉड, एक बहुत ही मोटा रॉड है, हमने थिन रॉड लिया था, अगर बहुत मोटा रॉड है तो क्या आएगा, लेंथ और रेडियस दोनों चेंज होगा ना, तो M L square by twelve plus M R square by four आएगा। अगर रिंग है, रिंग का एम आर स्क्वायर निकाला, इसका भी डेरिवेशन आपने देखा। हॉलो सिलेंडर, देखो ये हमने सॉलिड सिलेंडर निकाला है, ये सब यूनिफॉर्मली मास डिस्ट्रीब्यूशन है। अगर हॉलो सिलेंडर रहेगा वो आएगा एम आर स्क्वायर। देखो ये ऐसा इसलिए रखा गया है कि ताकि आपको याद करने में आसानी हो, इसको अच्छे से समझ लीजिए, याद कर लीजिए, क्योंकि आगे पैरेलल एक्सिस ये सब जब हम स्टडी करेंगे ना, ये सब रिजल्ट का डायरेक्ट यूज करेंगे और ये सब रिजल्ट आपको याद रहेगा, एग्जाम में आपका बहुत ज़्यादा टाइम सेव करेगा। सोचो अगर आप सिलेंडर का प्रूफ करने गए, आ, कितना टाइम लगेगा, दो से तीन मिनट प्रूफ करने में लगेगा, लेकिन अगर रिजल्ट याद रहेगा आप तुरंत उसको पुट करोगे और आंसर आपका आ जाएगा। चलो अगला देखते हैं। अगर डिस्क का रहे M R square by two, इसका मैंने प्रूफ ही किया। सॉलिड सिलेंडर ये भी प्रूफ हुआ है M R square by two. Thin rod अगर किसी एक्सिस के अराउंड था वो भी M L square by three. अगर आपका कोई रेक्टेंगल प्लेट है, प्लेट इसका आप निकालना खुद से और बताना कितना आंसर आ रहा है। सेम कॉन्सेप्ट लगाना है, एक इस एक्सिस से एक छोटा सा लेना, एक्स दूरी पर डीएम एलिमेंट लेना, निकालना, आंसर निकल के आ जाएगा। स्पेयर का पूछे, जैसे हमने अभी डिस्क का निकाला, सेम कॉन्सेप्ट लगाना, स्पेयर का भी आपको निकल के आ जाएगा। देखो सॉलिड और हॉलो दोनों का याद रखना और कंफ्यूज मत होना। इस पे अगले सेशन में मैं बहुत क्वेश्चन कराने वाला हूँ, सारी चीजें आपको रट जाएंगी। अगला रिजल्ट एनुलर डिस्क और thick hollow disc. Annular disc पता है ना कि बाहर वाले को काट के अंदर वाले, तो उसको क्या करोगे जब आप क्वेश्चन करना, बाहर वाले पहले पूरे का निकालना, फिर ये बीच वाला जो अंदर है इसको माइनस कर देना, आपको ये रिजल्ट मिल जाएगा। इसी तरह थिक हॉलो सिलेंडर, मतलब एक सिलेंडर के अंदर दूसरा सिलेंडर है, सेम कॉन्सेप्ट लगाना है दोनों के लिए, हमारा आंसर निकल के आ जाएगा। एक बार इसके लिए छोटू एलिमेंट लेंगे, एक बार इसके लिए, तो क्या रिजल्ट आएगा, M by two R one square plus R two square. देखो ये सब आप खुद से प्रूव करोगे, आपका कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा होगा। लेकिन आप ये सब सारी वैल्यू जितना मैंने यहाँ पे डाला है इसको रट के रखिएगा, क्योंकि इस पे क्वेश्चन डायरेक्ट आएंगे, आर वन are to ये सब चेंज करेगा, एम चेंज का आपसे moment of inertia पूछेगा, तो ये सब याद रहेगा, बिना गलती किए सीधा आंसर निकाल लोगे। इसी तरह रेक्टेंगुलर प्लेट का पूछे, एक्स एक्सिस के अलॉन्ग पूछेगा M B square by twelve, Y axis के अलोंग पूछेगा M L square by twelve. इसको याद करने का तरीका, जिस एक्सिस को काट रहा है उसका स्क्वायर देना है। एक्स एक्सिस बी को काट रहा है M B square by twelve, Y L के साइड है। इसी तरह axis perpendicular to plane and passing through its centre of mass. तो अगर इसके देखो एक्स और वाई पे पूछ रहा था, अगर इसके परपेंडिकुलर पूछे तो हम क्या लेंगे, जेड एक्सिस के M L square plus B square by twelve. ये सब सारी चीज़ों को अच्छे से याद कर लेना। अगर कहीं भी कुछ भी प्रॉब्लम है, जो डेरिवेशन आपसे नहीं हो रहा है, आप कमेंट बॉक्स में डालिएगा, मैं आपको उसका सोल्यूशन जरूर प्रोवाइड करूंगा। या तो दूसरा प्लेटफॉर्म टेलीग्राम है, जिसका डिस्क्रिप्शन मैं हर वीडियो के लिंक में देता हूं, वहां से आप जाके उसको ज्वाइन कर लीजिए। कोई भी क्वेश्चन है आप वहां पे पेस्ट कीजिए, मैं आपको उसका सोल्यूशंस प्रोवाइड कराऊंगा। और आपको अगर ये जो सब मैं यहाँ पे डिस्कशन किया हूँ इसका पीडीएफ चाहिए तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डाल दिया हूँ, वहाँ से आप ज्वाइन कर लीजिए। हर लेक्चर के बाद ये पीडीएफ मैं उस ग्रुप में पोस्ट कर देता हूँ, वहाँ से आप डाउनलोड करके अपना खुद का नोट्स बना सकते हो।
तो ये रहा आज का सेशन कि Continuous Body का हम कैसे निकालते हैं। अगले सेशन में हम परपेंडिकुलर एक्सिस और पैरेलल एक्सिस थ्योरम स्टडी करेंगे। तो I hope अब तक आपको moment of inertia जो काफ़ी डिफिकल्ट लगता होगा, देखो कितना इजी हमने निकाला, बस सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, उसको याद रखना, सारा चीज़ें आप आसानी से कैलकुलेट कर लोगे। चलिए इसी के साथ आज का सेशन समाप्त करते हैं। कमेंट करके जरूर बताइए वीडियो आपको कैसा लग रहा है, क्योंकि जब तक आप लोग फीडबैक नहीं दोगे हमको पता नहीं चलेगा। और अगर आप लोग हमारे चैनल से फिजिक्स की स्टडी कर रहे हैं, आप पूरा वीडियो देखिए। क्वेश्चन प्रैक्टिस का मैं एक अलग से सेशन चलाता हूं, उसको फॉलो कीजिए। फिजिक्स में आपका एक सिंगल क्वेश्चन भी नहीं रुकेगा। आपने देखा होगा JEE मेन 2024 का जो एग्जाम्स हुए वो सारे क्वेश्चन हमारे नोट से ही आए थे। और मैं आपको बोल रहा हूँ अभी जो अप्रैल और मई में NEET और JEE का एग्जाम होने वाला है उसमें फिर से सारे क्वेश्चन हमारे नोट से ही आएंगे। तो इसलिए आप ट्रस्ट करके पूरा वीडियो देखिए, जो क्वेश्चन प्रैक्टिस करा रहा हूँ उसको करिए। इसके बाद आप घर पे खुद से PYQ का जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे क्वेश्चन उतना आपका कॉन्सेप्ट स्ट्रांग होगा। क्वेश्चन प्रैक्टिस करते समय क्वेश्चन को विजुलाइज करिए, जो गलतियां हो रही हैं उसको रिमूव कीजिए। गलतियां देखो सबसे होती हैं, क्वेश्चन फर्स्ट टाइम नहीं सॉल्व होता, लेकिन रिपीट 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 कंटिन्यू करते करते आपको सारा कॉन्सेप्ट रिवाइज हो जाता है और उसी क्वेश्चन को आप देखोगे आसानी से सॉल्व कर देते हो। तो नहीं हो रहा है मतलब आपके कॉन्सेप्ट में प्रॉब्लम है, तो कॉन्सेप्ट को स्ट्रॉन्ग करिए। उसके लिए मैं एक भी ऐसा कॉन्सेप्ट नहीं है जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मैं लीव कर रहा हूँ, सारे कॉन्सेप्ट डिस्कशन करता हूँ। अच्छे से आप समझिए, आपकी डेफिनेटली फिजिक्स में अच्छा नंबर आएगा। तो चलिए इसी के साथ आज का सेशन समाप्त करते हैं। चैनल पर पहली बार आए हैं सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को ऑन कर दें ताकि मैं जैसे ही कोई वीडियो डालूं सबसे पहले आप तक नोटिफिकेशन पहुंचे। चलिए इसी के साथ सेशन समाप्त करते हैं। हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें व लाइक करें। मिलते हैं अगले लेक्चर में एक नए टॉपिक के साथ। Thank you.